सो गाइस, क्या आप लोग भी अपने whatsapp पर Stetus लगाते हैं तो आपका यहाँ पर एक एरर आ जाता है जो कि boost your Stetus. तो हम इसे किस तरीके से हटा सकते हैं आज इसके बारे में हम जानेंगे, क्योंकि ये हमें कई बार बहुत ही दिक्कत कर देता है और हमें अगर इस गलती से इस पर क्लिक कर देते हैं तो ये हमें दूसरी साइड पर ले जाता है। तो ये ऑप्शन हमें देखने के लिए मिलता है। अभी देखिए जीरो व्यूज़ आ रहे हैं और यहाँ पर अगर हम चाहें तो इसमें एड्स भी लगा सकते हैं। इसके लिए ये हमें रिकमेंड करता है कि आप चाहें तो अपना एड्स लगा सकते हैं, यहाँ से अपना डिस्क्रिप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसी चीज़ को हम हटाना चाहते हैं तो कैसे हटाएंगे? तो देखिए यहाँ पर आपको ये हटाने के लिए, वैसे तो ये ऑप्शन जब आपका हटेगा ये आपको उसमें देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि मान लीजिए आप whatsapp बिजनेस का यूज करते हैं जब भी आपको ये देखने के लिए मिलेगी, अदरवाइज आपको ये चीज़ रिकमेंड नहीं होगी। क्यों? क्योंकि देखिए ये हम अगर नॉर्मल whatsapp में कोई भी Stetus लगाते हैं तो इसके अंदर हमें कोई भी ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा और ना ही ये मिलेगा, ठीक है। लेकिन जब हम whatsapp बिजनेस के अंदर जाएंगे तो ये हमें फीचर दिया जाता है, क्योंकि अगर मान लीजिए आप अपना बिजनेस करते हैं तो उसका आप पोस्ट डालेंगे तो उसको आप यहाँ से बूस्ट कर सकते हैं, सिर्फ कुछ रुपए अपना इंस्टाग्राम एड्स चला सकते हैं, फेसबुक एड्स चला सकते हैं, इस, इसलिए आपको ये ऑप्शन मिलता है। तो इसे अगर आप ऑफ़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर देखिए इसमें आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता जिससे आप इसको ऑफ कर पाएँ, ठीक है। लेकिन आप इसको एक तरीके से ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए कॉन्टेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप कॉन्टेक्ट में अपना एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे, जैसे कि दिस एड इज स्टॉपेड, इस तरह से कुछ भी आप अपना एक प्रॉब्लम बता देंगे उनको और यहाँ पर आपके ये हट जाएगा, ठीक है। और अगर आप इसको हमेशा के लिए हटाना चाहते हैं तो देखिए इसके लिए सबसे पहले जो आपका गेट स्टार्टेड वाला एड्स है, पहले इसमें आप एक अपना अपना अकाउंट बना लीजिएगा और अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर देखिए photo and gallery and video video कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम जैसे कि इस फोटो को कर लेते हैं सेलेक्टेड और यहाँ पर कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम इसको नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद पूरा एक बार सेटअप कर लेंगे और ये वाला जो हमारा स्टार्टेड वाला प्रॉब्लम है ये यहाँ से हट जाएगा। या फिर आप अपने Stetus को ही डिलीट कर दीजिए, जैसे कि ये Stetus है हमारा, इसको हम डिलीट कर देते हैं तो यह हमारा ये वाला हट जाएगा, अदरवाइज ये नहीं हटेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।